गुड आफ्टरनून एट्थ क्लास। अब हमारी एक्सरसाइज 8.1 है। हमसे कहा है अनुपात ज्ञात कीजिए। जैसा फर्स्ट क्वेश्चन है, साइकिल की गति 15 किलोमीटर दी है और स्कूटर की गति 30 किलोमीटर दी है, तो इन दोनों के बीच में अनुपात निकालना है। तो अनुपात बराबर साइकिल की गति बट्टे स्कूटर की गति, यानी कि फिफ्टीन अपॉन थर्टी आया तो वन अपॉन टू, यानी कि कितना आ गया बेटा, अगर सॉल्व करते हैं तो one upon one ratio two. दूसरा क्वेश्चन हमें कहा है निम्न के अनुपातों को प्रतिशत नहीं सॉरी पाँच मीटर का दस किलोमीटर से, तो ये मीटर में और ये किसमें है, किलोमीटर में। आपको जैसा कि विदित है एक किलोमीटर बराबर क्या होता है, एक हज़ार मीटर, तो इसलिए दस किलोमीटर बराबर दस गुणा एक हज़ार करेंगे तो कितना आएगा, टेन थाउजेंड। अब अनुपात निकालना है तो मीटर वाला ऊपर रहेगा, जो हमने किलोमीटर को मीटर में चेंज किया कहाँ नीचे आएगा, तो दोनों को सॉल्व करने में वन रेशियो टू थाउजेंड आ गया। ठीक है बेटा। इसी प्रकार अब आपका इसका जो सी पार्ट है होमवर्क में करेंगे, पचास पैसे का पाँच रुपये से गहरा, तो ये रुपये को आप किसमें बदलना, पहले पैसे में बदलना और उसके बाद आप उसको सॉल्व कर लेना। ठीक है, क्योंकि आपको मालूम है एक रुपया बराबर सौ पैसा होता है, इससे पाँच रुपया बराबर पाँच गुणा सौ पाँच सौ आ जाएगा, पचास बट्टे पाँच सौ करना आंसर निकल आएगा। ठीक है, अब है निम्नलिखित अनुपातों को प्रतिशत में बदलिए, three ratio four, two ratio three, तो सेकंड पार्ट तो आप होमवर्क में करेंगे। इसको अनुपात में बदलना है मैं बता रही हूँ, तो थ्री अपॉन फोर लिया क्योंकि नहीं सॉरी प्रतिशत में बदलना है, अनुपात में तो हमें दिया है, तो प्रतिशत में बदलने के सौ से गुणा भी करते हैं और सौ से भाग देते हैं, तो जो नीचे वाला सौ होता है वो प्रतिशत में चला जाएगा, सौ को तीन से गुणा तीन सौ बट्टे चार, तो हमारा कितना आ गया, सेवेंटी फाइव परसेंट आ गया। ठीक है बेटा, अब उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा थर्ड क्वेश्चन है, पच्चीस विद्यार्थियों में से बहत्तर प्रतिशत विद्यार्थी गणित में अच्छे हैं, कितने विद्यार्थी गणित में अच्छे नहीं हैं। तो हमारे पास कह रहा है कि कुल पच्चीस विद्यार्थी, कुल विद्यार्थी कितने हैं, पच्चीस हैं, और गणित में विद्यार्थी अच्छे हैं बराबर इस कुल का बहत्तर प्रतिशत है, तो बहत्तर प्रतिशत गुणा पच्चीस किया, प्रतिशत की जगह उसके बट्टे में क्या आता है सौ, बहत्तर बट्टे सौ किया तो पच्चीस का भाग सौ में चार बार जाता है, और फिर इस चार का भाग मैंने बहत्तर में दिया कितनी बार गया, अट्ठारह बार। तो विद्यार्थी गणित में अच्छे नहीं है के लिए क्या किया, पच्चीस कुल विद्यार्थी जितने हैं उसमें से जितने गणित में अच्छे हैं उसको क्या कर दिया, माइनस किया तो इतना आया। और गणित में जो विद्यार्थी अच्छे नहीं है का प्रतिशत अगर निकालना है तो आपके पास जितने अच्छे नहीं है वो बट्टे कुल विद्यार्थी कितने, पच्चीस गुणा सौ, तो पच्चीस का भाग इसमें दिया चार बार गया, चार को सात से गुणा करना और उतना ट्वेंटी एट क्या जाएगा, परसेंटेज आ गया। ठीक है, उसके बाद हमें क्वेश्चन नंबर फोर्थ कहा गया है, मैं आपको दिखा रही हूँ यहाँ पर क्वेश्चन नंबर फोर्थ देखिए, एक फुटबॉल टीम ने कुल जितने मैच खेले उनमें से दस में जीत हासिल की, यदि उनकी जीत का चालीस प्रतिशत का प्रतिशत चालीस था तो उस टीम ने कुल कितने मैच खेले। तो देखो आपसे कहा गया कि कुल कितने मैच खेले, उनकी मैचों की संख्या निकालनी है। तो मैंने इस क्वेश्चन का जब सॉल्यूशन किया तो कैसे किया, देखिए कुल मैच कितने हैं, एक्स है। अब आपसे कहा है जितने मैच कुल खेले उसका चालीस प्रतिशत उसने आपको कितना दे रखा है, दस दे रखा है कह रहा। तो अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन, जिसको हम क्या बोलते हैं, प्रश्नानुसार चालीस प्रतिशत का एक्स बराबर कितना जाएगा दस, तो चालीस बट्टे प्रतिशत की जगह क्या जाएगा बट्टे में सौ गुणा एक्स बराबर दस, एक जीरो से एक जीरो कट गया तो four upon ten into x ऐसे रहने दिया मैंने। फिर ये टेन अपॉन में था, इधर कहाँ जाएगा इसके इंटू में, और ये इंटू में इधर कहाँ जाएगा इसके अपॉन में। तो दस और दस को मैंने इंटू किया तो सौ आया, चार का भाग सौ में कितनी बार जाता है पच्चीस बार जाता है, तो अतः कुल मैचों की संख्या कितनी होगी पच्चीस। ये हमारे आज क्वेश्चन कितने हो गए इसमें चार क्वेश्चन हो गए हैं टोटल। तो इसमें इस एक्सरसाइज में आपके पाँच क्वेश्चन छः क्वेश्चन हैं। पांचवा क्वेश्चन मैं आपको एक्सप्लेन कर रही हूँ, अगर आपको आ गया तो बहुत अच्छी बात है, अगर नहीं आ पाया तो आप मुझसे पूछ सकते हैं। क्वेश्चन कहा गया है यदि चमेली के पास अपने धन का सेवेंटी फाइव परसेंट खर्च करने के बाद छः सौ रुपया बचे तो उसके पास कितने शुरू में कितना रुपया था। जरा मैं थोड़ा सा इसको एक्सप्लेन कर रही हूँ। माना क्वेश्चन नंबर फिफ्थ, शुरू में रुपये थे बराबर कितने मान लेते हैं बेटा, रुपये थे बराबर एक्स। उस एक्स का जितना उसके पास शुरू में जो रुपये थे शुरू में उसका जो है पिचहत्तर प्रतिशत खर्च कर रहा है, तो x into seventy five percent खर्च करने के बाद कितना रुपया बच रहा कह रहा है, छः सौ रुपया बच रहा है कह रहा है, है ना। जब आपने एक्स का सेवन सेवेंटी फाइव परसेंट निकालिए पहले तो हम इसको सॉल्व करेंगे, तो x into seventy five upon कितना आ गया हंड्रेड, दोनों आपके ट्वेंटी फाइव की टेबल में आते हैं, तो हमारे पास कितना आ गया थ्री एक्स अपॉन फोर आ गया। अब आपसे कहा है कि कुल रुपये जितने थे शुरू में, शुरू में कितने रुपये थे एक्स, उसका सेवेंटी फाइव परसेंट खर्च किया तो उसको सॉल्व किया तो कितना है थ्री एक्स अपॉन फोर। इस एक्स में से थ्री एक्स अपॉन फोर को जब आपने खर्च किया तो उसके बाद कितना रुपया बच रहा है, छः सौ रुपया बच रहा कह रहा है, ठीक है। तो मैंने इसमें क्या किया, इसका एलसीएम ले लिया, फोर यहाँ पर आ जाएगा, फोर इसके साथ जाएगा, four x minus three x equal six hundred, ठीक है बेटा। फोर एक्स में से थ्री एक्स गया तो एक एक्स बचा, और ये फोर अपॉन में था, इधर कहाँ जाएगा इसके इंटू में, तो इसके आप एक्स इक्वल कितना आ जाएगा टू थाउजेंड फोर हंड्रेड, यानी कि स्टार्टिंग में प्रारंभ में उसके पास रुपये थे बराबर, पास रुपये थे बराबर कितना दो हज़ार चार सौ रुपये, ठीक है। तो ये क्वेश्चन मैंने बता दिया है, मैं कहती आपको होमवर्क दूंगी बट मैंने बता दिया है। अब इसके बाद क्वेश्चन नंबर सिक्स जो है आप इसको घर से खुद करेंगे, अगर नहीं आएगा तो आप मुझसे पूछ लीजिएगा, अदरवाइज आप कर सकते हैं, बहुत ईजी क्वेश्चन है, ठीक है बेटा।